लेटेस्ट अपडेट्स के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।
उधर PULAWAMA में हुए आतंकी हमले में शहीद सैनिकों की शहादत पर देश भर में गुस्सा है। देश का हर बच्चा सरहद के उस पार जाकर आतंकवादियों का सफाया करना चाहता है। हिमाचल POLICE में तैनात हेड कांस्टेबल मनोज ठाकुर ने भी अपनी कविताओं से PAKISTAN की धरती से नामो निशान मिटाने की बात कही है। ये वही मनोज ठाकुर हैं जिन्होंने KASHMIR तो होगा लेकिन PAKISTAN नहीं होगा कविता से PAKISTAN में भी खलबली मचा दी थी और इस पर खास बातचीत की हमारे संवाददाता विकास शर्मा ने।
जम्मू KASHMIR के PULAWAMA में बड़े सैनिक हमले के ऊपर कहीं ना कहीं सवाल जो है वो कई हैं और इन तमाम चीज़ों के बाद आज हम बात करें तो 40 सैनिक हैं भारतीय वो यहाँ पर शहीद हो चुके हैं। इसके बाद जहाँ एक तरफ पूरे देश में गुस्सा है और अब इस बात को लेकर जोश भी है कि उन्हें सरहद पर भेज दिया जाए और सरहद पर भेजकर ही अब कहीं खुद ही वो इस जंग को करना चाहते हैं और अब बदला जो है वो सीधा PAKISTAN से लिया जाएगा। एक तरफ पहले उड़ी का हमला हुआ, उड़ी हमले में भी कई सैनिक शहीद हुए और उन शह, उन शहीदों की शहादत को अभी भुलाया भी नहीं जा सका। ऐसे में PULAWAMA में एक बड़ा हमला हो गया। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए आज सरकार को चाहिए कि आगे आकर कुछ नए और कुछ बड़े कदम जो है वो उठाने ही होंगे। तमाम चीज़ों को लेकर आज हम एक ऐसे शख्स के साथ मौजूद हैं जो कि जोश रखता है और हिमाचल POLICE फोर्स में तैनात हैं, हेड कांस्टेबल हैं मनोज ठाकुर। मनोज जी, कविताओं के आपका हमने सुना, बहुत दूर तक फैली है वो कविताएं और एक सीधा संदेश जो है वो क्या है, आज PAKISTAN के लिए 40 सैनिक जो है वो शहीद हुए हैं।
जी जी सर, बिल्कुल मैं धन्यवाद करता हूँ। तो हमने अपने 40 सपूत खोए, उन सभी का गम हम सभी को है और हम ये चाहते हैं कि जैसा उड़ी हमले के बाद भारतीय सेना ने दुश्मन के घर के अंदर घुस करके उन्हें मारा था, सर्जिकल स्ट्राइक करके, आज देश ये चाह रहा है कि हमारे देश का शीर्ष नेतृत्व माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी फिर से सर्जिकल पार्ट टू PAKISTAN के ऊपर करे।
संदेश क्या है PAKISTAN को अब, क्योंकि इतना बड़ा हमला ये अब बिल्कुल असहनीय है और ये कोई बर्दाश्त नहीं कर रहा है। आज बच्चे बच्चे में गुस्सा है, जोश है इस चीज़ को लेकर कि अब आगे आना है। बेशक मोदी ये कह चुके हैं कि अब फ्री हैंड है, आर्मी अपने स्तर पर जिस तरह की कार्रवाई वो कर सकती है। मनोज ठाकुर जो एक काफ़ी संजीदा हैं इन तमाम चीज़ों को लेकर और आप भी कहीं ना कहीं अब फोर्स में हैं, क्या जज्बा है, क्या जोश है, क्या जवाब है PAKISTAN के लिए?
जी सर, जो PAKISTAN ने सर जम्मू में के PULAWAMA में आतंकी हमला किया वो कायराना हमला था। मैं ये कहना चाहूँगा कि पीठ पर वार करते हैं, कायर सामने से वार कर सके इनकी औकात नहीं, गंदा खून है इनका, ये मर्दों की औलाद नहीं। और मैं संदेश देना चाहूँगा शांति बांति छोड़ो, शस्त्रों का समाधान करो, सेना को आदेश तुम्हारा चंडी का आह्वान करो। जो उठी है आंख भारत पर कसम राम की वो आंख फोड़ दो। लेना पाक इरादे जो उठे हाथ हो हाथ तोड़ दो। मातृभूमि पर घात लगाए दुश्मन को ऐसा झटका दो कि उनके जिंदा शीश लाल किले पर लटका दो। गांडीव उठा लो अर्जुन, फिर से समर महाभारत कर दो। लाहौर, कराची और रावलपिंडी तक भारत ही भारत कर दो। जी
ये तमाम चीज़ें तो ठीक हैं, आज बच्चे बच्चे में ये जोश है, अब शहादत जो है, इतना बड़ा हमला जब अब तक का सबसे बड़ा हमला इसे कहा जा रहा है।
जी जी
अब उन बच्चों का भी देखिए जो शहीदों के जो बच्चे थे, अभी हिमाचल की ही अगर बात करें तो तिलक राज का बच्चा अभी जो छोटा बेटा है वो अभी तीस दिन का ही है, महज तीस दिन।
जी जी
ऐसे में क्या बच्चे की उम्र होती है, क्या उसको समझ होती है जब वो बड़ा होगा, तमाम ये चीज़ें हैं। इन सब से परे आपको आज भी इस हमले के बाद भी जब आप अपनी कविताएं के अपनी कविताओं के ज़रिए जो है आप सोशल मीडिया पे इतने एक्टिव हैं, क्या आपको लगता है क्या कुछ किया जाना चाहिए अब आगे सरकार को, क्योंकि आप भी सिस्टम के अंदर हैं, आप भी एक सैनिक में, एक फोर्स में हैं, किस तरह से आप देखते हैं क्या कुछ किया जाना चाहिए?
जी जी सर बिल्कुल, उड़ी हमला हुआ, उड़ी हमले में हम हमने अपने देश के उन्नीस पूत खोए। अभी PULWAMA का हमला, इसमें चालीस पूत खो दिए। मैं कहना चाहूँगा कि जितने भी हमारे शहीद परिवार है या जिस माँ ने अपना बच्चा इस देश के लिए बलिदान किया, जिस बहन ने अपना सुहाग इस मातृभूमि पर समर्पित किया और जो बच्चा अनाथ हुआ, हम सभी को उनके प्रति संवेदना और अपनी भावनाएं पूरे देशवासियों को रखनी चाहिए और हमें उन शहीद परिवारों के लिए आगे आना चाहिए और सरकार को, क्योंकि बार बार एक बार हमला, दूसरी बार बार बार, फिर तो ये सारा रिपीट हो रहा है, बार बार ये चीज़ें हो रही है। ये चीज़ें कहाँ हमें कमियां हैं, खामियां हैं, वो चीज़ें हमें सुरक्षा के जो है इंतजाम किए जाने चाहिए, वो चाहे देश के आम नागरिकों के हो, वो चाहे पैरामिलिट्री फोर्स के हो, चाहे सेना के हो। इतनी बड़ी चूक सुरक्षा की हुई कहाँ कि कायराना हमला करने का मौका मिला। इस सब के लिए भारत सरकार को अपने स्तर पर बैठा करके माननीय प्रधानमंत्री मोदी धन्यवाद करते हैं कि उन्होंने सेना को जम्मू KASHMIR में फ्री हैंड छोड़ा और सेना के लिए कोई रोक टोक नहीं है, सेना अपनी मर्जी से जो करना चाहे कर सकती है। आइंदा हम उम्मीद करते हैं कि भविष्य में जो भी सुरक्षा के इंतजाम वो अच्छे तरीके से हो, ताकि हम अपने वीरों को उनकी शहादत हम कम कर सके।
आपकी एक पहले भी कविता आई जिसमें कहा गया KASHMIR तो होगा लेकिन PAKISTAN नहीं होगा। इस कविता के जो बोल थे उसको लेकर PAKISTAN तक जो है वो गूंज गई, सोशल मीडिया के जरिए ही सही PAKISTAN तक गूंज इसकी उठी है।
जी सर।
उसके बाद आपको धमकियां भी कई तरह की मिली, किस तरह की धमकियां मिली और क्या कुछ हुआ?
जी सर बिल्कुल, जब उड़ी हमले के बाद मेरा वीडियो वायरल हुआ था, KASHMIR तो होगा लेकिन PAKISTAN नहीं होगा, उसके बाद सोशल मीडिया पर जो पाकिस्तानी समर्थक थे वो चाहे दुबई, कराची, इस्लामाबाद, बहुत सी जगहों से दूसरे जो अरब कंट्रीज है वहाँ से भी धमकियाँ मिली और इवन उन्होंने मेरे बच्चों को, मेरे परिवार तक को धमकियाँ दी सोशल मीडिया में उनकी फोटो वगैरह अपलोड करके कि इन, इन पे तो रहम कर ले, हम तेरे को छोड़ेंगे नहीं। कुछ एक लोग यहाँ भी बीच में आए थे, यहाँ शिमला में भी कुछ एक लोग यहाँ पे शायद मुझे ढूंढते हुए आए, मेरे लोकेशन लेने यहाँ पहुंचे, लेकिन हम उनकी धमकियों से डरने वाले नहीं हैं। ये मेरा सौभाग्य है कि मैंने इस देवभूमि हिमाचल प्रदेश में जन्म लिया, इस वीरभूमि में हम पैदा हुए और ये हमारी मिट्टी है। हम उस कैप्टन विक्रम बत्रा की, की वीरभूमि से हैं जिसने इस देश के लिए अपनी शहादत दी है और हमारे युवाओं के प्रेरणा स्रोत बने हैं। हमारा सौभाग्य होगा अगर मुझे, मेरे परिवार को, मेरे को इस मातृभूमि के लिए समर्पित होना पड़े, अपना सर्वोच्च बलिदान देना पड़े। मैं कहना चाहूंगा, काश मेरी जिंदगी में सरहद की कोई शाम आए, काश मेरी जिंदगी मेरे वतन के काम आए, ना खौफ मुझे मौत का, ना आरजू किसी जन्नत की, मगर काश मेरे देश के शहीदों में मेरा भी नाम आए।
बिल्कुल ऐसा ही कुछ जज्बा जो है आज हर उस भारत के जो वासी हैं उन सब के लिए है। और कहीं ना कहीं अब ये देखना होगा कि सरकारें जो हैं वो इसी तरह से जो निर्णय लेती हैं, क्या उनको यहाँ पे पहनाया जाता है, क्या सर्जिकल स्ट्राइक 2 अब देखने के लिए मिलेगी, ये एक बड़ा सवाल है। अपने सहयोगी गजेंद्र के साथ विकास शर्मा, Janta TV, Shimla।
Latest updates के लिए दबाना न भूलें बेल आइकन और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल।